हेलो एवरीवन, आप सबका अपना परिवार mast classes में आप सबका तहे दिल से स्वागत है। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियोज़ में मैं आप सबको प्रश्नवाली 1.1 के क्वेश्चन नंबर चार, पाँच और उसके बाद आगे के exercise 1.2 का इस वीडियो में solution करने वाला हूं। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक देखिए, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही आसानी से मैं इस क्वेश्चन को आपको solution करके दिखाऊंगा, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो आइए क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं क्या कहता है। आपका क्वेश्चन चार कहता है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दिखाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग m के लिए थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। तो ऐसे प्रश्न का आप कैसे solution करें, आइए हम दिखाते हैं, ठीक है। बहुत स्टार क्वेश्चन है, वीवीआई है और ये प्रश्न आपके 2022 के एग्जाम में आ सकते हैं। ओके, तो देखिए सबसे पहले आपको ये चीज़ करना होगा, माना कि एक कोई धनात्मक पूर्णांक है और उसमें थ्री एम आया था ना, इसलिए इसमें बी बराबर थ्री मान लेंगे। ओके, अब एक यूक्लिड विभाजन में ये सूत्र होता है, जीरो जो से बड़ा और आर होता है और लेकिन बी से छोटा होता है, तो बी का मान यहाँ पे हमने तीन पुट कर दिया, इसलिए आर का जो मान होगा हमारा जीरो, एक और दो होगा, क्योंकि तीन से छोटा लेना है। अब इसमें देखिए जब आर बराबर जीरो रखेंगे तो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम सूत्र होता है ए बराबर बी क्यू प्लस आर, तो थ्री क्यू आ जाएगा क्योंकि आर का मान जीरो है। जब आर बराबर वन रखेंगे, बी के मान थ्री भरेंगे इसमें तो थ्री क्यू हो जाएगा और प्लस वन, जब आर का मान टू भरेंगे तो थ्री क्यू प्लस टू, इतना चीज़ आ गया। अब इसी क्वेश्चन में कहा है कि सभी संख्याओं को वर्ग करेंगे ना तो three M, three M plus one या थ्री एम प्लस टू के रूप का होता है, ठीक है। तो हमारे पास देखिए सभी संख्या को पहला संख्या था थ्री क्यू, उसका वर्ग नौ क्यू का स्क्वायर तो थ्री एम, ठीक है, थ्री क्यू प्लस वन का स्क्वायर तो इसका वो एक कीजिएगा तो A square plus B square plus two A B, तो तितली के नौ क्यू स्क्वायर, वन का स्क्वायर देखिए यहाँ पे हमने लिख लिया तीन दूनी की छः क्यू, इसमें से थ्री कॉमन ले लिया तो three Q square plus two Q, इसका एम होता है थ्री एम प्लस वन। अतः हम कह सकते हैं कि कोई भी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग जो होता है ना थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। समझ में आया? तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ओके, सभी लोग आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, इसी तरह से बनेगा। अब आइए हम आपको क्वेश्चन exercise 1.2 के महत्वपूर्ण प्रश्नों से रूबरू कराते हैं। आज पूरा solution होगा, full solution 1.2 का। ओके, देखिए निम्नलिखित संख्याओं के अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखना है। आपके पास चार संख्या है, 140, 156, 38, 25 और 5005। तो आइए हम पांचों का solution, चारों का solution करके देखते हैं। आपको अभाज्य गुणनखंड में तोड़ना है, कैसे ऐसे प्रश्न को बनाते हैं बताते हैं। देखिए 140 है तो दो से 70 बार में, फिर दो से 35 बार में, पाँच से सात बार में और सात से एक बार में। तो इसका अभाज्य गुणनखंड आपका हो गया, ये देखिए टू गुने टू गुने फाइव गुने सेवन, ये जो आया है ना इसी को गुना के रूप में लिख दीजिए, इसी को अभाज्य गुणनखंड कहते हैं। ओके, अब देखिए एक सौ छप्पन है, दो से एक सौ छप्पन अठहत्तर बार में, दो से उनचालीस बार में, तीन से तेरह बार में और तेरह से एक बार में। तो एक सौ छप्पन का जो आया टू गुने टू गुने तीन गुने तेरह, और ये जो आया आपका फैक्टर हुआ। ओके, अभाज्य गुणनखंड। अब देखिए अड़तीस पच्चीस का पाँच से सात बार में पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस और फिर यहाँ से तीन बचेगा बत्तीस हो जाएगा, पाँच इकतीस पाँच चार पच्चीस, यानी पाँच से ये सात सौ पैंसठ बार में, फिर पाँच से कीजिएगा तो पाँच एकम पाँच, यहाँ बचा दो, पच्चीस पचास पचपन एक सौ तिरपन बार में, फिर तीन से इक्यावन बार में, तीन से सत्रह बार में, यानी अड़तीस पच्चीस का फैक्टर होगा फाइव गुने फाइव गुने थ्री गुने थ्री गुने सेवेंटीन। तो ये आपका अड़तीस पच्चीस का फैक्टर हुआ। और पाँच हज़ार पाँच का देखिए है ना, ये इसका आंसर हो चुका है। पाँच हज़ार पाँच का पाँच से कीजिएगा तो एक हज़ार एक बार में, सात से कीजिएगा तो एक सौ तैंतालीस बार में, ग्यारह से तेरह बार में और तेरह से एक बार में। तो इसका हमारा जो फैक्टर होगा फाइव गुने सेवन गुने ग्यारह गुने तेरह, ठीक है ना। तो इसलिए आपको बस कुछ करना नहीं, बहुत ईजी होता है अभाज्य गुणनखंड निकालना। तो ये आपका exercise 1.2 ka full solution हुआ। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका नोट्स बना लीजिए। जो भी स्टूडेंट है ना दस क्लासेस की तैयारी कर रहे हैं या आगे साल या इन साल परीक्षा देने वाले क्वेश्चन ऐसे आते हैं। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दो नंबर। देखिए लिखा है कि पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए और जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल जो होता है ना वो एचसीएफ और एलसीएम के गुणनफल के बराबर होता है। ठीक है, चलिए आइए हम एक एक क्वेश्चन को आपसे रूबरू कराते हैं। देखिए पहला जो क्वेश्चन है छब्बीस और इक्यानवे, तो छब्बीस को आप फैक्टर तोड़िएगा दो से तेरह बार में और तेरह से एक बार में, इक्यानवे का तोड़िएगा सात से तेरह बार में, तेरह से एक बार में। तो छब्बीस के लिए आया दो गुने तेरह और इक्यानवे के लिए सात गुने तेरह। तो एच सी एफ इसका क्या होगा, जो यहाँ पे मिलेगा वही एच सी एफ होता है, तो इसलिए हमारा एच सी एफ क्या हो गया तेरह। अब इसका एलसीएम निकालना है तो छब्बीस का दो गुने तेरह आया है और इक्यानवे का सात गुने तेरह आया है। ओके, अब थोड़ा सा आगे देखिए एलसीएम के लिए, तो एलसीएम में जो मिलेगा ना वो एगो लिखाएगा, तो एगो तेरह लिखा गया, दो और सात भी लिखाएगा, गुना किए तो एक सौ बयासी आ गया। एच सी एफ हमारा तेरह आया और एलसीएम एक सौ बयासी। अब जांच करना है तो देखिए जांच कैसे करते हैं। जांच का सूत्र होता है पहली संख्या गुने दूसरी संख्या इक्वल टू एच सी एफ गुने एलसीएम। ओके, तो हमारा पहली संख्या छब्बीस है, देख सकते हैं, और दूसरी इक्यानवे, तो छब्बीस गुने इक्यानवे, एच सी एफ तेरह और एलसीएम एक सौ बयासी। छब्बीस और इक्यानवे में जैसे गुना किए तो हमको तेईस छाछठ हुआ, और तेरह और एक सौ बयासी में जो गुना किए तेईस छाछठ हुआ। इस तरह से हम कह सकते हैं कि जांच हुआ, क्योंकि दोनों तरफ इक्वल आ गया है ना, और दोनों तरफ जैसे इक्वल हुआ उसको हम जांच हुआ कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, समझ में आ गया। चलिए है ना, ऐसे ही क्वेश्चंस आपको मिलेंगे दो नंबर में, आपको बना लेना है। आप सब इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए आगे इसी का एक और सवाल है, देखिए 510 और बानवे, तो 510 का हमने देखिए और बानवे का सबसे पहले फैक्टर तोड़ेंगे दो से दो सौ पचपन बार में, तीन से पचासी बार में, पाँच से सत्रह बार में और सत्रह से एक बार में। और बानवे का तोड़ेंगे दो से छियालीस बार में, दो से तेईस बार में और तेईस से एक बार में।
तो 510 का आया दो गुने तीन गुने पाँच गुने सत्रह और बानवे का आया दो गुने दो गुने तेईस। तो एच सी एफ में जो मिलता है वही होता है, तो दो दो सिर्फ मिल रहा है तो इसलिए हमारा दो हो गया एच सी एफ, ठीक है। अब एल सी एम देखिए, एल सी एम कैसे निकालेंगे, तो 510 का ये वाला आया है और बानवे का ये वाला आया है। तो देखिए सबसे बड़ा वाला, इसमें दो दो गो है, इसमें एक गो है, तो बेसी वाला लिखाएगा तो दो दो गो लिखा गया। तीन एगो है ये है तो एगो लिखाएगा, पाँच एगो है तो वो भी लिखा जाएगा, सत्रह एगो है वो भी लिखा जाएगा, तेईस एगो है वो भी लिखा जाएगा। अब इन सब का हमने गुना किया तो तेईस चार सौ साठ आया, उसको आप लिख लेंगे, ठीक है। अब जांच करना है तो देखिए जांच कैसे, तो जांच का सूत्र कहता है पहली संख्या गुने दूसरी संख्या equal to H C F गुने एल सी एफ। तो हमारी पहली संख्या 510 है, लिख लिया, और दूसरी संख्या बानवे, और बराबर के उस साइड एच सी एफ और एल सी एफ में, तो एच सी एफ हमारा दो आया है, लिख लिए, और एल सी एम आपने देखा तेईस चार सौ साठ है, तो एल सी एम को लिख लिए तेईस चार। इन दोनों का गुना किया तो छियालीस नौ सौ बीस और पाँच सौ दस और बानवे का भी गुना तो छियालीस नौ सौ बीस। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि पहली संख्या और दूसरी संख्या का जो गुणनफल होता है वह एच सी एफ और एल सी एम के बराबर होता है। ये आपका क्या हुआ, जांच हुआ। समझ में आया फ्रेंड्स? ओके, हम उम्मीद कर सकते हैं आपको एकदम समझ में आ रहा है। अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को जो लोग देख रहे हैं ना वो लोग लाइक ठोकिए, क्योंकि आपकी लाइक हमारी हौसला को बढ़ाती है। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। ओके फ्रेंड्स, ठीक है ना। अब आपके लिए एक एच डब्ल्यू है, तीन सौ छत्तीस और चौवन का एच सी एफ और एल सी एफ निकालना है। इसको आप है ना बना के इस क्वेश्चंस को आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आप लोग जाइए नहीं, आगे भी क्वेश्चंस दिखाने वाले, पूरा फुल सॉल्यूशन आज होगा। exercise 1.2 पूरा बन जाएगा इस वीडियो में, ओके ना, 1.2 पूरी तरह से। क्वेश्चन 336 इसको बना लेना। ये तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन आपका कहता है कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों का एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करें। ओके, तो आइए हम बताते हैं कि आपको एचसीएफ और एलसीएम अभाज्य गुणनखंड से फैक्टर मेथड से कैसे बनाना है। क्वेश्चन आपके पास पहला है पंद्रह, बारह, पंद्रह और इक्कीस। तो सबसे पहले बारह का फैक्टर टूड़े हमने, तो इसका हुआ दो गुने दो गुने तीन, पंद्रह का तोड़े तो तीन गुने पाँच, इक्कीस का तोड़े तो तीन गुने सात। एच सी एफ निकालना है तो एच सी एफ में जो मिलेगा वही आंसर होता है, तो तीन सब में मिल रहा है जिसको मैंने घेर दिया है, इसलिए आपका एच सी एफ तीन हो गया। और एल सी एम में देखिए तीन एगो लिखाएगा क्योंकि सब में मिला है, दो यहाँ पे दो गो बच गया है उसको भी लिख लिया, इसमें पाँच बचा है उसको भी लिख लिया, इसमें सात बचा है उसको भी लिख लिया। अब क्या करेंगे आप इन सब को गुना कर दीजिए, जैसे ही गुना करेंगे ना तो आपको 420 मिला, यही 420 आपका क्या हुआ, एलसीएम हुआ। समझ में आया फ्रेंड्स?
और देखिए इसी तरह का दूसरा क्वेश्चन है, सत्रह, तेईस और उनतीस का भी फैक्टर मेथड से एच सी एफ और एल सी एफ ज्ञात करना है। तो सत्रह का सत्रह गुने एक, तेईस का तेईस गुने एक और उनतीस का उनतीस गुने एक। तो इसमें देखिए सब में एक मिल रहा है, इसलिए एच सी एफ क्या होगा, एक होगा। और एल सी एम में आपको कुछ नहीं है तो सत्रह, तेईस और उनतीस तीनों का आप मल्टीप्लाई कीजिए, मल्टीप्लाई करेंगे तो ग्यारह सौ उनचालीस आएगा। इस तरह से आप कह सकते हैं कि ग्यारह सौ उनचालीस जो है ना आपका आंसर हुआ, ठीक है ना। समझ में देखिए एच सी एफ और एल सी एम इसी तरह से बनाना है, क्लियर सी बात हो गई होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं नंबर तीन। सारे क्वेश्चन हम आपके सोल्यूशन कराने वाले हैं। नंबर तीन देखिए क्वेश्चन आपका कि आठ, नौ और पच्चीस, तो आठ के लिए आप तोड़ेंगे टू गुने टू गुने टू, नौ के लिए तीन गुने तीन और पच्चीस के लिए पाँच गुने पाँच। तो इसमें देखिए कुछ नहीं मिल रहा है तो सब में एक जरूर होगा और यही एक कॉमन है तो इसलिए हमारा एच सी एफ एक हो जाएगा। और एल सी एम में देखिए दो तीन गो है उसको लिख लीजिए, तीन दो गो है तो इसको भी लिख लीजिए, दो गो पाँच है उसको भी लिख लीजिए, सबका मल्टीप्लाई कीजिए अठारह सौ और ये अठारह सौ जो हुआ ना आपका एलसीएम होगा। समझ में आ रहा है ना फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं नंबर चार। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स बहुत ही वीवीआई प्रश्न है और ये 2022 में या कभी भी बोर्ड एग्जाम में ये पूछता रहता है, बोर्ड मॉडल प्रश्न है और इस बार भी इसको आने की संभावना है। आइए हम इसका सोल्यूशन करके दिखाते हैं कैसे और क्या है। देखिए आपके सामने क्वेश्चन है, दो संख्याएं हैं 306 और छः सौ सत्तावन, इसका एच सी एफ नौ दिया है तो एलसीएम ज्ञात करना है। आपको एक सूत्र याद है तो ये बन जाएगा। एलसीएम का सूत्र होता है पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बटा में एच सी एफ, ये सूत्र है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बटा में एच सी एफ। तो पहली संख्या क्या है आपके पास 306, देख सकते हैं 306, और दूसरी संख्या क्या है छः सौ सत्तावन, छः सौ सत्तावन है। और आपका नीचे क्या लिखना है, एच सी एफ लिखना है, तो एच सी एफ आपको बुक में दिया है नौ, नौ लिख लिया, तो नौ से इसको कटाएंगे तिहत्तर बार में, तो तीन सौ छः गुने तिहत्तर करेंगे तो दो दो तीन तीन आठ आएगा और यही हमारा एच सी एफ होगा, जो कि हमने यहाँ पे लिख के दर्शाया भी है, दो दो तीन तीन आठ यानी बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस आपका एच सी एफ। समझ में आया? तो इस सूत्र पे ना आप लोग जरूर का मान बने। एलसीएम निकालना हो तो ये सूत्र होगा, एच सी एफ निकालना हो तो एच सी एफ यहाँ आ जाएगा और पहली और दूसरी संख्या ऊपर और नीचे एच एल सी एम हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट ले ले मेरे फ्रेंड्स, बहुत ही मस्त क्वेश्चन है, वीवीआई है और परीक्षा की दृष्टि से भी, ठीक है, कभी भी पूछ सकता है और इजी भी है, ठीक है ना। दो नंबर के में ये सवाल पूछेगा, ओके। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर हम आपको दिखाते हैं पाँच। बहुत सारे क्वेश्चंस लाए हैं इस वीडियोज़ में, आपको बस अंत तक देखना है और आपको एक्सरसाइज पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगी, झलकने लगेगी एग्जाम में कैसे लिखना है। जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृत संख्या n के लिए छः के पावर n अंक जो है ना जीरो पर समाप्त हो सकती है। तो n देखिए प्राकृत संख्या है तो आपकी संख्या एक दो तीन होगी, ठीक है। छः के पावर n, तो n का मान आप एक रखेंगे जब, तो छः के पावर एक तो छः ना आएगा, जब n का मान दो रखिएगा तो छः के पावर दो तो छत्तीस आ जाएगा।
तो जब दो बार हमने रखा तो जीरो तो नहीं आया ना, हमको जीरो पर कमांड बनाना है, देख सकते हैं। तो पहली बार जब एक रखे तो छः मिला, दो रखे तो छः का पावर दो यानी छः गुने छः करेंगे तो क्या मिल जाएगा, छत्तीस। उसी तरह से जब आगे जाएंगे तो दो सौ सोलह यानी संख्या बढ़ते जाएगी। तो अतः हम कह सकते हैं कि छः के पावर एन जो है ना अंक जीरो पर समाप्त नहीं हो सकती। यही क्वेश्चन में पूछा भी है कि हो सकती है कि नहीं, ठीक है ना मेरे फ्रेंड्स, समझ में आ गया होगा। आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत ईजी है फ्रेंड्स, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, परीक्षा में पूछता है और आप परीक्षा में धमाल मचाइए ऐसे क्वेश्चनों को देख के, ठीक है। चलिए इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन से हम आपको रूबरू कराते हैं, उसे भी देख लीजिए। व्याख्या कीजिए कि सात गुने ग्यारह गुने तेरह प्लस तेरह और सात गुने छः गुने पाँच गुने चार गुने तीन गुने दो गुने एक प्लस पाँच भाज संख्याएं क्यों है, ठीक है ना। तो ये भाज संख्याएं क्यों है आपको मैं बताता हूँ। पहली देखिए, पहला वाला इसको हम लेके चलते हैं। तो हमारे पास है सात गुना ग्यारह गुना तेरह प्लस तेरह, तो तेरह यहाँ पे भी है, तेरह यहाँ पे भी, उसको हमने कॉमन लिया। तो यहाँ पे क्या बचेगा, सात और ग्यारह, जो कि मैं यहाँ लिख लिया। ये स्थान खाली हुआ तो गुना में यहाँ पे एक था, उसको लिख लिया। तो तेरह ग्यारह सत्ते सतहत्तर एक अठहत्तर, तेरह और अठहत्तर आया, ठीक है ना, तेरह गुना अठहत्तर। अब आगे के देखिए प्लानिंग क्या है हमारा समझाने का, कि उपयुक्त जो ये तेरह और अठारह है वो दो से भी कटेगी, तेरह से भी कट जाएगी, छः से भी कट जाएगी, और भी कोई संख्या है जो इसको कटा सकती है। आदि संख्याएं जो है इन दो तेरह छः से विभाज्य है, इसलिए हम पूरी संख्या सात गुने ग्यारह गुने तेरह प्लस तेरह को एक भाज्य संख्या कह सकते हैं। समझ में आया? ओके फ्रेंड्स, है ना, समझ में आ गया होगा। चलिए इसका दूसरा पार्ट देखते हैं। इसी में दूसरा पार्ट भी था, आप देख सकते हैं ये वाली पूरी आपके दूसरे पार्ट थे। इसके बारे में मैं समझाता हूँ, देखिएगा यहाँ पे हमने इसका सोल्यूशन करके आपको दिखा रहा हूँ। सात गुने छः गुने पाँच गुने चार गुने तीन गुने दो गुने प्लस पाँच, तो आप यहाँ से यहाँ तक का सोल्यूशन करेंगे तो आपको पचास चालीस मिलेगा। और लास्ट में कौन सी संख्या है, पाँच, तो ये प्लस पाँच हो गया, तो पचास पैंतालीस हो गया। जोड़ेंगे तो पचास पैंतालीस, ठीक है ना, जोड़ दिए तो कितना आ गया, पचास पैंतालीस। आगे की बातों की हम बात करते हैं, देखिएगा ध्यानपूर्वक, ये पचास पैंतालीस जो है लास्ट में इसका इकाई का अंक जो है पाँच है। क्लियर सी बात है, ये हरदम पाँच से कटेगा ही कटेगा, इसीलिए मैंने लिख दिया कि ऊपरी संख्या पाँच से भाज है। जब ये पाँच से भाज है तो ये जो पूरी जो संख्या है सेवन गुने सिक्स गुने फाइव गुने फोर गुने थ्री गुने टू गुने वन प्लस पाँच एक भाज संख्या है। समझ में आया क्यों है, कारण भी हमने आपको बता दिया। क्लियर सी बात है कि आपको समझ में आ गया होगा कारण भी पूरी तरह से। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, इस तरह से आपका exercise 1.2 जो है पूरी तरह से समाप्त हो गया। उम्मीद करता हूं कि आज का क्लास आपको अच्छा लगा होगा, समझ में भी आया होगा, ठीक है ना फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो जो लोग भी देख रहे हैं एक लाइक ज़रूर करेंगे, ठीक है।
और शेयर भी करेंगे अपने फ्रेंड्सों में। और जो कोई भी पहली बार आया है हमारे चैनल mast classes पे, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन भी क्लिक करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, फ्रेंड्सों को हमारे चैनल mast classes से जोड़िए। ये आप ही का चैनल है मेरे फ्रेंड्स। मैं कहाँ हूँ तू ही तू है, ये सब तेरा अंदाज है और मुझ में जो बोलता है ये तेरी आवाज़ है। Thanks for watching this video. जय हिंद फ्रेंड्स, टाटा, बाय बाय।